नमस्कार, ये sehjan की फली है। ये देखने में ये इस प्रकार की दिखती है और इसको हम जब तोड़ते हैं तो इसके अंदर सफ़ेद रंग के बीज पाए जाते हैं जो देखने में तीन कोनों वाले होते हैं। एक कोना, दो कोना और ये तीसरा कोना। और ये अगर देखेंगे गौर से तो ये काबुली चना होता ना जैसा, वैसे दिखता है, बिल्कुल सफ़ेद। और इस sehjan की फली के इतने फायदे हैं, इसमें इतने विटामिन्स, खनिज और पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर की बहुत सारी बीमारियों को दूर करने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। इस sehjan की फली इस्तेमाल कर सकते हैं, sehjan के पेड़ के पत्ते इस्तेमाल कर सकते हैं, sehjan के पेड़ की गोंद इस्तेमाल कर सकते हैं, sehjan के पेड़ की छाल इस्तेमाल कर सकते हैं, sehjan के पेड़ की जड़ इस्तेमाल कर सकते हैं और sehjan की फली की सब्जी या सूप के रूप में इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। इसका बाह्य रूप में लेप करने में, सिकाई करने में या तेल में इस्तेमाल करने से हमारी बहुत सारी बीमारियां दूर होती हैं। हम sehjan की फली का या sehjan के बीज का या sehjan के फूल का या sehjan की पत्ती का, छाल का या जड़ का रस बना के इस्तेमाल करते हैं तो 10 से 15 ml के करीब सुबह, 10 से 15 ml के करीब शाम को हम बीमारी अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं। कहने का मतलब 2 से 3 चम्मच हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप इसका सूप बना के, sehjan की फली का सूप बना के, सब्जी बना के इस्तेमाल करना चाहते हैं तो 25 से 30 ग्राम के करीब इसकी फली का सूप या सब्जी बना के इसका इस्तेमाल करके आप लाभ उठा सकते हैं। 25 से 30 ग्राम सब्जी का इस्तेमाल एक समय में, जैसे सुबह कर लिया आपने, इसी तरह दोपहर को कर लिया या इसी तरह शाम को, एक दिन में 2 से 3 बार भी इसका इस्तेमाल करके हम लाभ उठा सकते हैं। ज़्यादातर बीमारियों में 1 से 2 बार इसका इस्तेमाल किया जाता है। बहुत कम ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें 3 बार भी इसका इस्तेमाल बताया जाता है। इसका इस्तेमाल करने से कुछ ही समय में हमारी बीमारियां धीरे धीरे नष्ट होने लग जाती हैं और इसका किसी प्रकार का अगर हम उचित रूप में इस्तेमाल करें तो कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता और ना ही इसकी आदत पड़ती है। जिन लोगों को आमाशय में या आहार नली में या छोटी आंत में Ulcer की शिकायत है, अंदर जख्म है, सूजन है, वो लोग अगर sehjan की फली का रस निकाल के मिक्सी में डाल के रस निकाल लें और वो रस 2 से 3 चम्मच सुबह खाली पेट और इसी तरह 2 से 3 चम्मच शाम को खाना खाने से पहले इस्तेमाल करते हैं तो बहुत जल्द उनके अंदर आहार नली में, आमाशय में या छोटी आंत में जहां सूजन और जख्म है उसकी शिकायत धीरे धीरे नष्ट होती चली जाती है और वो पूर्ण रूप से ठीक होते चले जाते हैं। जिन लोगों को कान में दर्द होती है, कान में दर्द की शिकायत होती है, वो लोग sehjan की पत्ती ला के उसको पीस के उसका रस निकाल लें, उस रस को कपड़े से छान के 2 से 3 बूंद कान में डालने से, रुई की सहायता से, ड्रॉपर की सहायता से कान में डालने से तुरंत कान का दर्द खत्म हो जाता है। जो लोग कब्ज से परेशान रहते हैं और तरह तरह की दवाइयाँ खाते हैं मगर पेट उनका साफ नहीं होता है और बहुत परेशान होते हैं, कई बार तो उंगली की सहायता से भी मल को बाहर निकाला जाता है, तो उन लोगों को कहना चाहूँगा आप परेशान मत होइए। sehjan की फली का रस आप सुबह खाली पेट 3 से 4 चम्मच सुबह खाली पेट लेना शुरू कर दीजिए और शाम को खाना खाने से पहले लेना शुरू कर दीजिए। इसमें बहुत अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो आंतड़ियों को ताकत देता है, उसकी चूषण शक्ति को बढ़ा देता है, जिससे मल सही समय पर अपनी जगह पहुंचता है, जिससे कब्ज की शिकायत नष्ट हो जाती है। जिन लोगों को हमेशा नाक से जुकाम, छींके की शिकायत तंग करती है, माथा भारीपन रहता है और हमेशा ऐसे लगता है शरीर में बुखार बुखार सा है मगर थर्मामीटर में नहीं आता क्योंकि वो अंदर जुकाम और नज़ले से है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि sehjan की फली में विटामिन सी पाया जाता है। इसका सूप बना के आप इस्तेमाल करेंगे तो बहुत जल्द आपकी सर्दी जुकाम और नज़ले की बीमारी को ठीक करने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा और आपको पूर्ण रूप से स्वस्थ बनाने में बहुत ज़्यादा आपके लिए लाभकारी साबित होगा। बहुत से लोगों का क्या होता है कि पेट में भारीपन रहता है, पेट में gas बनी रहती है, थोड़ा भी खाते तब भी पेट में gas बन जाती है, नहीं भी खाते तब भी पेट में gas बन जाती है। उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आप सुबह शाम खाना खाने के आधे घंटे बाद sehjan की फली का सूप बना के इस्तेमाल करें, आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा और पेट में gas की शिकायत नहीं होगी। जिन लोगों को टीबी की शिकायत है, आंतों में, हड्डियों में, फेफड़ों में या शरीर के अन्य जगह पे टीबी की शिकायत है, वो अपनी टीबी की दवाई साथ में लेते रहें और साथ में sehjan की फली की सब्जी बना के एक दिन में एक बार रोजाना लेना शुरू कर दें। इससे उनके शरीर में शक्ति बढ़ेगी और उनके टीबी को ख़त्म करने में उनकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा, उनके लिए बहुत अच्छा लाभकारी भी साबित होता है। जो लोग अपने शरीर के मोटापे से परेशान है, जो अगर मान लीजिए मैं ही हूँ, मेरे शरीर में मोटापा ज़्यादा हो गया तो मैं परेशान हो जाऊँगा, यार किसी कीमत में इस मोटापे को हटा दूँ कैसे भी करके। मगर ये भी ध्यान रखना होगा कि मेरे शरीर में मोटापा घटाने से किसी प्रकार की कमज़ोरी ना आए, मैं हमेशा स्वस्थ रहूं, हर कोई यही चाहता है। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि sehjan की फली का सूप बना के सुबह शाम खाना खाने से आधा घंटा पहले इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो ये शरीर में जमा वसा को शरीर से बाहर निकालता है और सबसे बड़ी बात, शरीर में किसी प्रकार की कमजोरी को नहीं आने देता, ना ही इसका किसी प्रकार का शरीर पे साइड इफेक्ट होता है। जो लोग दमे से परेशान है, जरा सा मौसम बदलता है तो सांस की दिक्कत तंग करती है, खांसी की दिक्कत तंग करती है और बोलते हैं तब भी सांस फूल जाता है, या धूल में, धुएं में, प्रदूषण भरे माहौल में जैसे ही जाते हैं वैसे ही बीमार पड़ जाते हैं। ज़रा सा ठंडा खट्टा खाते हैं तो बीमार पड़ जाते हैं। कारण होता है कि उनकी श्वास नली, उनके फेफड़े कमज़ोर हैं, उनके अंदर संक्रमण जल्दी हो जाता है, सूजन और इन्फेक्शन के साथ साथ उनको एलर्जी की शिकायत है, जिसे हम asthma एलर्जी बोलते हैं। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि आपके लिए sehjan की फली का सूप बना के सुबह शाम इस्तेमाल करना बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। इससे आपके श्वास नली को, फेफड़ों को ताकत भी मिलेगी, इनमें जो सूजन, इन्फेक्शन या एलर्जी की शिकायत है वो भी दूर हो जाएगी और आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे और एलर्जी जो है वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और आपका asthma भी बहुत जल्द पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगा। जिन लोगों को बीपी की शिकायत बड़ी तंग करती है और गोलियां खाते हैं, लेकिन गोलियों का साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा है, गुर्दे पे, दिल पे बहुत गहरा इसका असर है, ख़ास तौर पे गुर्दे पे इसका असर होता है क्योंकि ये मूत्र बार बार लाता है, मूत्र ज़्यादा आने से गुर्दे धीरे धीरे कमज़ोर पड़ते चले जाते हैं। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा, sehjan की फली का रस निकाल के 3 चम्मच सुबह खाली पेट, इसी तरह शाम को खाना खाने से पहले लेना शुरू कर दीजिए। आपको जो बीपी की शिकायत रहती है ना, आपका बार बार बीपी बढ़ जाता है, उसकी शिकायत धीरे धीरे दूर हो जाएगी और आपके लिए बीपी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा आपकी मदद करेगा। उसका कारण है कि आपके शरीर की नसें नाड़ियों को मोटा नहीं होने देगा, उनमें किसी प्रकार की चर्बी जमा होने नहीं देगा, किसी प्रकार का उसको सख्तपन नहीं होने देगा, उसको हमेशा लचीला बना के रखेगा। और जो खून का संचार होता है ना, सर्कुलेशन होता है, जिससे उस पर दबाव पड़ता है, वो दबाव नहीं बनने देगा। और जब दबाव नहीं बनेगा तो आपके दिल को, शरीर की नसों को ठीक ढंग से खून का दौरा होगा और आपका बीपी भी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। जिन लोगों को सिर में दर्द की शिकायत बहुत तंग करती है, सिर में दर्द सिंपल भी होता है, माइग्रेन का भी होता है, ये कई कारणों से हो जाता है, टेंशन लेने से, पेट की गर्मी सिर पे चढ़ने से, gas चढ़ने से या कफ जमा हो जाने से, मतलब कई कारणों से, और भी अन्य बहुत सारे कारण होते हैं। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा, किसी भी कारण से अगर आपको सिर में दर्द तंग करता है तो आप लगातार इसका sehjan की फली का सूप इस्तेमाल करें और sehjan की फली को पीस के इसका लेप बनाएं, उस लेप को आप माथे पे रखें, वो भी आपके लिए फ़ायदेमंद है। दूसरा इसका तरीका बता देता हूँ, बहुत आसान तरीका है। sehjan की फली को आप कूट के इसकी जो पिट्ठी बनेगी उस पिट्ठी का वज़न कर लें। अगर पिट्ठी का वज़न 50 ग्राम है, चटनी कह लीजिए पिट्ठी को, कई लोग पिट्ठी नहीं समझते इसलिए कह रहा हूँ, पिट्ठी का वज़न 50 ग्राम है, उसमें 400 ml के करीब तेल मिला के किसी बर्तन में डाल के उसे पकने दीजिए। जब अच्छे से पक जाए, तेल मात्र बच जाए, उस तेल को आप छान के उस तेल को आप माथे पे मालिश करेंगे तो बहुत जल्द आपको सिर दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। और उस तेल को आप 3 बूंद नाक में नस्य कर्म के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ये लंबे समय पड़ा रहे तो तेल आपका खराब नहीं होगा। जो लोग चर्म रोग से परेशान हैं, खारिश, खुजली, एक्जिमा, सोराइसिस या मान लीजिए फंगल इन्फेक्शन में इनमें अगर आप परेशान हैं किसी भी प्रकार की चर्म रोग, मैं आपको ज़्यादातर बताऊं कि पेट की खराबी से होते हैं। पेट की खराबी से और बाहरी कारण जो होता है उस पर बैक्टीरिया, वायरस या फंगस के संक्रमण से होता है। ज़्यादातर लोगों को लीवर में गर्मी ज़्यादा होने के कारण उनके शरीर का इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से फंगस या मान लीजिए फंगस को फफूंद भी कह लीजिए, फंगल भी कह लीजिए, और वायरस, विषाणु, बैक्टीरिया, जीवाणु, इन चीज़ों का असर फिर हमारे शरीर पे पड़ता है। वरना तो पता नहीं कितने सारे वायरस, बैक्टीरिया, फंगस हवा में मौजूद हैं, मगर हमारा शरीर अगर स्ट्रोंग है तो किसी प्रकार का नुकसान नहीं होता। अगर हमारा शरीर अंदर से कमज़ोर हो जाता है तो ये असर करती हैं। तो उन लोगों को कहना चाहूँगा कि इसके अंदर बहुत अच्छा एंटी बैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं और एंटी वायरल गुण पाए जाते हैं। किसी भी प्रकार के चर्म रोगी के लिए इसका इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद है। कैसे इसका इस्तेमाल करना है? दो रूप में इसका इस्तेमाल करना है, एक लगाने के रूप में और एक खाने के रूप में। खाने के रूप में इसका इस्तेमाल बताता हूँ। इसकी पत्ती का या इसके फूल का या इसके बीज का या इसके छाल का या इसकी जड़ का या इसकी फली का आप पेस्ट बना लीजिए। उस पेस्ट को कपड़े में डाल के निचोड़ लीजिए। उसको जो रस निकलेगा ना, 2 से 3 चम्मच सुबह खाली पेट लेना शुरू कर दीजिए। रोज़ाना एक दिन में एक बार इसका इस्तेमाल करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है और सभी प्रकार के त्वचा के संबंधित रोग हमेशा के लिए नष्ट हो जाते हैं। अब लगाने के लिए इसका कैसे इस्तेमाल करना है मैं वो बता देता हूँ। इसकी फली का, इसके फूल का, जो भी चीज़ मैंने अभी आपको बताया, जड़ वगैरह से लेके इसके फूल तक सभी इसके जो उपयोगी भाग है सब उपयोग हो सकते हैं। कोई भी एक चीज़, जैसे फूल ले लिया या बीज ले लिया या फल ले लिया, सहजन की फली ले ली या इसकी छाल ले लिया, इसकी जड़ ले ली, इनमें से कोई एक चीज़ लेके उसकी पिट्ठी बना लें, चटनी बना के। जितनी चटनी है उसके 4 गुना नारियल का तेल लेना है। 4 गुना का मतलब 50 ग्राम के करीब हमारे पास पिट्ठी पड़ी है, तो 4 गुना का मतलब ये हो गया कि हमारे पास 200 ml के करीब हम नारियल का तेल लेंगे और किसी बर्तन में इन दोनों को डाल देंगे और अच्छे से पकने देंगे। जब तेल पक जाएगा, हमें लगेगा कि जैसे लहसुन का तेल बनाते ना, उसी प्रकार से इसका तेल बना के आप नीचे उतार लें, छान के किसी बर्तन में डाल के रख लें। सुबह शाम इसकी मालिश करने से सभी प्रकार के त्वचा से संबंधित रोग हमेशा के लिए दूर हो जाते हैं। अब इसका और भी दूसरा रूप बता देता हूँ, कोई वो भी इस्तेमाल करना चाहे तो इसका कोई भी उपयोगी भाग लेके, जड़ से लेके फूल फाल जो मन करे इसका लेके आप पेस्ट बनाएं। उस पेस्ट को आप जहां पे आपको त्वचा से संबंधित रोग हैं उस जगह आप लगा सकते हैं, या उसका रस रुई में डुबो के उससे मालिश करने से भी त्वचा से संबंधित सभी प्रकार के विकार दूर हो जाते हैं। मैंने आपको sehjan की फली या sehjan के पत्तियों के, sehjan के फूल के, sehjan के बीज के या sehjan की छाल या जड़ के इतने सारे फ़ायदे बताए हैं। तो इसके कुछ नुकसान होते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसका कोई ख़ास नुकसान नहीं है। जिन लोगों के, पुरुषों के अंडकोश में सूजन है और अंडकोश में पानी उतरा हुआ है, वो लोग sehjan की फली का इस्तेमाल मत करें, उनके लिए नुकसानदायक साबित होगा। जिन महिलाओं को मासिक धर्म समय में मासिक धर्म बहुत ज़्यादा मात्रा में आता है, ऐसी महिलाएं sehjan की फली का इस्तेमाल मत करें, इससे उनको मासिक धर्म ज़्यादा आने लगेगा। इन दो को छोड़ के आप सभी प्रकार के रोगी इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। और आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।